आ जाओगे दोस्तों। और ये वो जगह है जहाँ मैं रहता हूँ और वैंकूवर वॉशिंगटन स्टेट में एक शहर है, वहाँ रहता हूँ। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, जिससे आपको कुछ जानकारी मिलेगी कि यहाँ पर जब आप किसी colony में रहते हो या किसी mohalle में रहते हो या आप किसी society में रहते हो तो उस जगह पे जब आप रहते हो तो आपकी क्या duties होती हैं या आपके क्या कर्तव्य होते हैं, उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया है। देखने का सुख नहीं होगा इतना ज़्यादा इसमें, लेकिन हाँ कुछ ना कुछ आपको ऐसा जानने को मिलेगा मेरे इस वीडियो में जो शायद आप ना जानते हो या आप america आ रहे हो रहने के लिए तो आपको इन बातों के बारे में जानना कुछ ज़रूरी हो कि जब आप किसी एक colony में रहते हो तो उस colony में रहने के कारण आपके क्या अधिकार हैं और जो दूसरे और नागरिक रहते हैं उसमें उनके क्या अधिकार हैं, उस बारे में एक वीडियो है छोटा सा मेरा। तो चलो आ जाओ फिर बताता हूँ आपको। I hope enjoy करोगे। एक मेरे पास ये किताब है एक, इस पे लिखा हुआ है गुड neighborhood बुक, मतलब जो एक अच्छा मोहल्ला होता है। मैं अपने शहर की बात कर रहा हूँ। अच्छे mohalle की क्या खासियत होती है, अच्छे mohalle में रहने के क्या कायदे कानून होते हैं जिनको आपको पालन करना पड़ता है, उस बारे में यहाँ पर इस प्रकार की बुकलेट मिलती हैं जो बहुत सारे लोगों को नहीं जानते होंगे। इवन जो यहाँ पर america में रह रहे हैं और जिनका जीवन पूरा व्यतीत हो गया है उनको भी नहीं पता होगा, और ये सच है। तो चलो आज बताते हैं कि वैंकूवर में एक जब आप किसी colony में रहते हो, किसी mohalle में आप रहते हो, तो आपकी क्या जिम्मेदारियां होती हैं एज अ नागरिक या सिटीज़न, उसके बारे में चर्चा करता हूँ और बताता हूँ आपको। हो सकता है आपके लिए एकदम ही अनोखी, एकदम अलग जानकारी हो और मज़ा आएगा आपको सुन के। तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो की फिर। अब ये लिखा हुआ एक नियम है जानवरों को पालने के लिए। जानवर पाल सकते हो, और जानवर में जो सबसे प्रिय जानवर है यहाँ पर वो है कुत्ता। तो आप अपने घर में छः महीने या उससे बड़े तीन कुत्ते पाल सकते हो बस, और तीन कुत्ते से ज़्यादा पालने की कोई भी परमिशन नहीं है यहाँ पर। और जब कुत्ता आपकी प्रॉपर्टी में है तो तो बगैर चेन के घूम सकता है। अगर आप जैसी सड़क पर उतर के आते हो अपनी प्रॉपर्टी से बाहर, तो कुत्ते के पास में चेन होनी ही होनी चाहिए, बगैर चेन के कुत्ते को आप नहीं घुमा सकते हो। ये बहुत बड़ा अपराध है यहाँ पर, आफत में पड़ जाओगे आप। तो आपका कुत्ता हमेशा लीश में होना चाहिए बंधा हुआ। अपनी प्रॉपर्टी में पीछे घूम रहा है ऐसी तो कोई बात नहीं है। और अदरवाइज जो कुत्तों के पार्क होते हैं वहाँ पर कुत्तों को आप बगैर लीश के या बगैर चेन के वहाँ पर ले आ सकते हो, उनको वहाँ पर खोल सकते हो, उनको वो खेल सकते हैं वहाँ पर। लेकिन mohalle में बगैर लीश के कोई कुत्ता घूम ही नहीं सकता। और आवारा कुत्तों की तो बात ही मत सकते, यहाँ पर होते ही नहीं। और एक और बात है कि छः महीने से बड़ा कुत्ता या बिल्ली अगर आपके पास है तो आपको उसका लाइसेंस लेना पड़ेगा। बगैर लाइसेंस के नहीं पाल सकते, वरना जुर्माना होगा आप पे। सब जानते हैं इस बात को। तो जब वो कुत्ता या बिल्ली पालते हैं तो लाइसेंस होता है। और उसके अलावा गाय भैंस, ये तो बिल्कुल सपना है, पाल ही नहीं सकते हो किसी mohalle में कि आपने गाय पाल ली या भैंस पाल ली या सूअर पाल लिया mohalle के अंदर, कुछ बिल्कुल नहीं हो, बिल्कुल नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल बात होती है, पाल ही नहीं सकते हो आप। और क्या चीज़ पाल सकते हो बताता हूँ, देखो आपको मैं <laughs> यहाँ पर। और उसके अलावा जो है कि मुर्गी, बत्तख और खरगोश, ये पाल सकते हो आप। सिटी लिमिट सिटी लिमिट के अंदर बता रहा हूँ, पूरे शहर के अंदर एक कानून है, वो पाल सकते हो आप। शहर से बाहर जाओ उसके लिए, गाय, भैंस, सुअर, बकरी, ये सब जो है उसके लिए। <laughs> सही बता रहा हूँ, शहर के अंदर नहीं पाल सकते हो। कुत्ता बिल्ली पाल लो, ठीक है, मुर्गी पाल लो अपने घर में, मुर्गी भी बाहर नहीं घूमनी चाहिए, घूमनी चाहिए आपकी mohalle में। और एक बड़ी मज़ेदार बात है ये, एनिमल न्यूसेंस। आप कहोगे यार ये कौन सी चीज़ नई चीज़ है, ये तो बता रहे हो तुम। एनिमल न्यूसेंस का मतलब ये होता है, जब हम बरेली में रहते थे, हमारे पड़ोस में घर था, उन्होंने कुत्ता पाला हुआ था, वो साला दिन भर भौंकता रहता था, पूरे दिन जो निकल रहा उसे कोई काम ही नहीं था, पूरे और पूरे दिन जो निकल रहा भौंकता रहता था। यहाँ पर कभी ऑफ एंड ऑन तो कुत्ता भौंक सकता है, लेकिन अगर कुत्ता लगातार भौंक रहा है, आने जाने वालों को परेशान कर रहा है भौंक भौंक के, तो आप उसकी शिकायत कर सकते हो कि भाई इनका कुत्ता जो है वो दिन भर भौंकता है और हमें बड़ी परेशानी होती है। तो उनसे कहा जाएगा भी कि अपने कुत्ते को समझाओ कि ना भौंके, और अगर कुत्ता नहीं भौंकेगा तो बड़ी अच्छी बात है। और अगर वो भौंकता है तो फिर कुत्ता जाएगा आपके हाथ से, जुर्माना भी आप पे होगा। वो कुत्ता कहीं जाएगा, ट्रेनिंग सेंटर में जाएगा, जाके जाके सीखेगा वो कि भौंकना नहीं चाहिए हमारे को। तो जा आपका कुत्ता मतलब कभी कभी भौंक सकता है, लेकिन ये नहीं कि दिन भर जो भी निकल रहा आ रहा जा रहा उसको भौंक रहा, आप शिकायत करो, उनको लेने देने पड़ जाएंगे। तो आमतौर से जो कुत्ते हैं यहाँ पर, आमतौर से बता रहा हूँ, वो बिल्कुल नहीं भौंकते हैं, वो सब भूल जाते हैं भौंकना, उन्हें पता होता है कानून क्या होता है, इसलिए भौंकते नहीं है। और भौंकने वाला कुत्ता है बहुत ही अशिष्ट और असभ्य माना जाता है। और जब यहाँ पर कुत्ते को घुमाने लेके जाते हैं लोग, तो जितने लोग जाते हैं कुत्ता घुमाने, सबके हाथ में एक थैली होती है। हाँ, कुत्ता पालना है बड़ा भारी काम है, लेकिन पालते हैं लोग उसके बाद भी। तो उनके हाथ में एक थैली होती है, वो टट्टी कर सकता है कहीं भी जहाँ उसका मन हो, उसके लिए मनाही नहीं है। लेकिन फिर मालिक जो होता है उसको टट्टी को उठाता है उसकी बैग में और घर में लेके आता है, और जो उनका गार्बेज का बैग होता है उसमें डालता है, और ये सब करते हैं। मतलब ये तो असंभव है कि कुत्ता कहीं जा दे, जाकर बाहर निकलिए आपका, किसी के टायर धोने लग जाए या बिजली खंभे धोने लग जाए वो, या वो कहीं जहाँ मन करे टट्टी कर दे, उल्टी कर दे, अगर उन्हें करी तो आपको उठानी पड़ेगी सब। तो ये कानून है यहाँ पे। एक मतलब एक सभ्य नागरिक जो मोहल्ले में रहता है उसको किन चीज़ों का पालन करना पड़ता है, इसके बारे में बनाया वीडियो मैंने। यहाँ लिखा है नॉइस और पब्लिक डिस्टर्बेंस, रात के 10 बजे से लेकर और सुबह के 7 बजे तक आप जिस मोहल्ले में रहते हो किसी प्रकार का कोई शोर शराबा नहीं कर सकते आप, कानून है। हमारे यहाँ तो जो शादी थी, हमारी बेटी की शादियाँ हुई तो बारह एक बजे तक खूब धूम धड़ाका, डांस, म्यूजिक, लाउड स्पीकर, यहाँ कतई नहीं कर सकते आप। दस बजे से लेकर और सुबह के सात बजे तक कुछ नहीं कर सकते हो। यहाँ तक कि हल्ला गुल्ला शोर शराबा ये भी नहीं कर सकते हो आप। और यहाँ पर ये होता है कि आमतौर से जो पार्टियाँ होती हैं वो हमारे यहाँ तो फ्रंट यार्ड होता है, सामने करते हैं लोग घरों के, यहाँ पर बैक यार्ड में करते हैं। तो अगर उनके घर में कोई पार्टी होती है तो वो अपने आगे पीछे दाएं बाएं जो घर होते हैं उनके पास जाते हैं, उनसे कहते हैं हमारे घर में पार्टी है, पीछे हम कर रहे हैं और हम दस बजे तक ख़त्म कर देंगे। क्योंकि उनको पता है कि दस बजे के बाद आप बिल्कुल कोई शोर शराबा कर नहीं सकते हो, बिल्कुल भी। और अगर आप कोई आपके घर पे कोई construction हो रहा है, कोई आप मतलब घर को रिन्यू कर रहे हो, रीमॉडल कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो आठ बजे तक वो बंद हो जाना चाहिए आपका सब। उसके बाद कोई कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए आपके घर पे कि गाड़ियाँ आ रही हैं, ईंटें रात में लेके आ रही हैं या बजरी लेके आ रही हैं <laughs> रात को डाल रही हैं, तुम्हारे कसम बता रहा हूँ। और ये कानून है, इसका पालन करते हैं लोग सब। तो ये कुछ मज़ेदार बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, <laughs> जो हो सकता है आपको मज़ा आ रहा है इनको सुनने में। तो आप अपने घर के अंदर भी रात के दस के बाद सुबह सात तक कोई हल्ला गुल्ला नहीं कर सकते हो, बिल्कुल फ़ौरन शिकायत हो जाएगी, पुलिस आएगी, आपको कहेगी ये सब बंद करो आप, और आपके बाप को बंद करना पड़ेगा सारा सारा। और ना जैसे नाइन वन वन होती है ना, ऐसी ये है थ्री वन वन। अगर कोई शोर शराबा कर रहा है मोहल्ले में, हाँ, आपके घर के बाहर, अपने घर के अंदर, अपने बैक यार्ड में पीछे, टाइम लिमिट के बाद, मतलब दस से सात के बीच में सुबह के, तो आप थ्री वन वन कॉल करो, तुरंत आएगी पुलिस, सब बंद करा दी उनका फौरन, बिल्कुल सब सब पूरी पार्टी वार्टी सब खत्म हो जाएगी। तो मैं देखो देखो यार, मैं ये इस प्रकार का वीडियो इसलिए बनाता हूँ कि आपको america के बारे में कुछ ऐसा भी जानो ना जो और यूट्यूबर दिखाते नहीं है। और ये फनी भी होते हैं वीडियो कि ऐसे कानून भी उनका पालन होता है कानून। तो ये कुछ फनी बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ। आप देखो यार, america की वीडियो देखते हो आप लोग ना, कुछ ऐसे वीडियो भी तो होनी चाहिए ना जिसके बारे में आप कुछ जानो, ऐसी बात है कि जो जो शायद आप ना जानते हो। आप क्या, यहाँ पर भी मैं पहले भी कह रहा था, अब भी कह रहा हूँ, यहाँ पर भी बहुत सारे लोग इन बातों के बारे में जानते नहीं हैं जो मैं आपको बताता हूँ। और देखो आप यहाँ लिखा हुआ ऑफिस of neighborhoods, मतलब एक ऑफिस है जो मोहल्लों के लिए है।
जो मोहल्लों के बारे में जो कुछ भी जानकारियाँ होती हैं वो लोगों को बताता है और उनको बताता है कि जब आप एक mohalle में रहते हो तो आपको किस प्रकार से रहना चाहिए। इस किताब में वो सारी जानकारियाँ हैं जो आपको बताएंगी कि जब आप किसी colony में रहते हो तो आपको क्या ड्यूटी है आपकी या आपकी क्या जिम्मेदारियाँ हैं। चलो आओ। और जो सबसे ऊपर लिखा हुआ ना यहाँ पर, ये मेंटेनिंग योर प्रॉपर्टी, आपकी अपनी प्रॉपर्टी है, लेकिन कानून ये है कि जो उसमें घास फूस उगी आती है, जैसे हमारी खाली ज़मीन पड़ी होती है, तो उसकी ऊंचाई जो है वो 12 इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए या 1 फुट से ऊपर नहीं होना चाहिए। उसको आपको काट के मेंटेन करना चाहिए। उसके अलावा यह है कि जो आपके जो क्या बोलते हैं बाग बगीचे का जो कूड़ा कचरा है उसको जलाना जो है, या किसी प्रकार का कूड़ा जलाना वैंकूवर में जो है इलीगल हैगा। तो आपकी जो पौध, जो आपके घास फूस उग रही, घास फूस की बात कर रहा हूँ, पेड़ पौधों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो घास फूस है वो 12 इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वरना आपके ऊपर जो भी कानूनी कार्रवाई होगी वो हो सकती है इसके बारे में। ये, ये तो पहला कानून हैगा। और आगे आगे देखना बहुत मज़ेदार बातें हैं, मज़ा आएगा। और उसके अलावा ये होता है कि अलग-अलग मोहल्लों में अलग-अलग दिन गाड़ी आती है कूड़ा उठाने के लिए। जैसे हमारे यहाँ बुध को आती है गाड़ी कूड़ा उठाने के लिए। तो जो कानून है वो ये है कि जब गाड़ी आती है उससे 12 घंटे पहले आप अपने कूड़ेदान सारे बाहर रख दो, और जब कूड़ा ले जाए तो 12 घंटे के अंदर आपको उसको उठाना ही उठाना होता है। बहुत से लोग नहीं उठाते हैं किसी वजह से, लेकिन अगर कोई शिकायत कर दे कि 12 घंटे हो गए हैं तो डब्बा कूड़े का बाहर ही पड़ा हुआ है, तो उसके आपके ऊपर जुर्माना हो सकता है। तो ये जो भी कानून यहाँ पर है मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है कुछ सीख सको यार उससे। और एक मज़ेदार बात और है बता रहा हूँ, आप देखो लिखा हो आउटडोर स्टोरेज। हमारा घर है, हमारा ड्राइववे है, लेकिन उसमें भी ड्राइववे में भी अपने आप कोई भी आलतू फालतू सामान नहीं रख सकते हो, कोई भी कि पड़ा हुआ सामान बाहर, शिकायत हो जाएगी आपकी कि इनके ड्राइव में सामान पड़ा हुआ। वहाँ पर जो सामान रख सकते हो आप वो ये है कि जो ऐसा सामान है कि जो आपके उस एरिया से कनेक्टेड है, जैसे लॉन मोर रखा हुआ आपका या कोई सफाई का इक्विपमेंट रखा हुआ है, वो तो रख सकते हो आप। आपने कुछ भी सामान छोड़ दिया वहाँ बाहर ऐसी पड़ा हुआ है वहाँ पर, तो आपकी शिकायत हो जाएगी। फिर देखो ये लिखा हुआ साइड वॉक, मतलब यहाँ पर सब जगह ये है कि मोहल्लों में पैदल चलने वालों के लिए साइड वॉक होती है, जिसको हम फुटपाथ भी बोलते हैं। तो जो जितना हिस्सा आपके फुटपाथ में आ-, आता है उसकी साफ़ सफाई की जिम्मेदारी आपकी होती है, वो नगर पालिका की नहीं है। उसमें अनाप शनाप घास ना हो गया है, उस पर कोई सामान ना पड़ा हुआ हो फुटपाथ के ऊपर जिससे आने जाने वालों को दिक्कत हो, तो वो सारा काम हमारा होता है कि हमको वो उसको सफाई करनी होती है, उसका ध्यान रखना होता है कि वहाँ पर कोई भी सामान ऐसा ना पड़ा हो जिसमें कोई पेडेस्ट्रियन या जो कोई पैदल चलने वाला जा रहा हो उसको कोई दिक्कत हो।
और देखो यहाँ पर आप, और आप देखो यहाँ लिखा ऑटम लीव्स। जब पतझड़ का मौसम होता है तो यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत लगता है, इतनी रंग बिरंगी तरीके की पत्तियाँ हो जाती हैं कि बस पूछो ही मत। तो जो पत्तियाँ गिरेंगी आपके घर के सामने, वहाँ पर भी फुटपाथ होगा। आपके घर के सामने जो पत्तियाँ गिरेंगी उसको वहाँ से उठाने की जिम्मेदारी आपकी है। हाँ, सड़क नगर पालिका की, लेकिन जिम्मेदारी आपकी है, आप उठाओगे उन सारी पत्तियों को, क्योंकि वो पत्तियाँ जब बारिश में बह के जाएंगी तो वो जो यहाँ पे जो स्ट्रॉम वाटर होता है, जो बारिश का पानी होता है, जिस जगहों से वो जाता है आसपास की नदी में, उसको ब्लॉक कर सकती हैं, तो वो आपकी जिम्मेदारी है, तो आपको उसको उठाना होता है। ये कुछ जिम्मेदारी हैं जो एक नागरिक के तौर पे यहाँ पर जानना चाहिए आपको। तो ये मैं इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बता रहा हूँ। अब ये पार्किंग के लिए लिखा हुआ है कि जनरली तो जो पार्किंग है वो आप अपने ड्राइववे में ही करोगे, लेकिन आप अपने घर के सामने जो सरकारी सड़क है या नगर पालिका की सड़क है वहाँ पर पार्क कर सकते हो, वहाँ पर गाड़ी 24 घंटे के लिए, उससे ज़्यादा नहीं। और वो भी वो वाली गाड़ी जिसको आप यूज़ में कर रहे हो, जिसको आप लेके दफ्तर जाते हो, अपने कहीं काम पे जाते हो। और अगर कोई और गाड़ी आपने वहाँ खड़ी कर दी जो यूज़ में नहीं आ रही, मतलब आप उसको लेके नहीं जाते हो, वो आपने खड़ी कर दी वहाँ पर, तो गाड़ी उठ जाएगी आपकी। और उसके अलावा आपने america के वीडियो में देखा होगा कि बहुत सारे मोबाइल होम होते हैं, या क्या बोलते हैं उनको, वो जो व्हीकल होते हैं जिसमें वो लोग अपने कहीं कहीं जाते हैं, कैंप कैंप कैंपर बोलते हैं, कैंपिंग व्हीकल्स होते हैं, camping camper vehicles, mobile homes, वो आप सड़क पे तो खड़ा कर ही नहीं सकते। आपके घर के सामने की सड़क है, लेकिन अपने घर के सामने की सड़क पर आप केवल और केवल वो गाड़ी खड़ी कर सकते हो जो आपके रोज़मर्रा के इस्तेमाल की होती है। तो जो कैंपर हैं आपके या मोबाइल होम है, उसके लिए यहाँ पर अड्डे होते हैं, वहाँ ले जाओ, वहाँ पर खड़ा करो, mohalle में नहीं खड़ा कर सकते हो आप बिल्कुल भी। और हम वैंकूवर में आप कहीं पर भी रहते हो, कोई परेशानी हो जाए, कोई मेडिकल इमरजेंसी हो जाए आपको, कोई आग लग जाए कहीं, या कोई भी ऐसी दुर्घटना हो जाए जिसमें आपको तुरंत असिस्टेंस की ज़रूरत हो, तो आप नाइन वन को कॉल कर सकते हो, नाइन वन वन को पाँच मिनट के अंदर असिस्टेंस जो है वो आपके घर पर अवेलेबल होगी। और इसके अलावा बहुत सारी और ऐसी होती हैं जो जो बहुत ही इमरजेंसी नहीं है, कोई शिकायत करनी है आपको, तो आप थ्री वन वन पर भी कॉल कर सकते हो। और आप देखो लिखा हुआ आउटडोर बर्निंग, हमारे यहाँ तो जो मन चाहे आपका कूड़ा इकट्ठा करा, जला दिया, आग लगा दी, अपनी घर, अपने घर के कूड़े को बता रहा हूँ। यहाँ पर आउटडोर में किसी प्रकार का कूड़ा जलाने की इजाज़त नहीं है, बिल्कुल कोई भी इजाज़त नहीं है। तो आप किसी प्रकार का कूड़ा जो है वो बाहर नहीं जला सकते हो, शिकायत हो जाएगी आपकी तुरंत। और किस प्रकार से की आग आप बाहर लगा लगा सकते हो ये बताता हूँ अभी देखो मैं आपको।
और मान लो आप पीछे अपने कुछ वो कर रहे हो, कैंप फायर टाइप ही कर रहे हो पीछे घर के अंदर ना, तो जो आग जलाओगे, आग का गोला जो है वो आपका वो तीन फीट से ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, मतलब जिस एरिया में आग जला रहे हो, और दो फीट से ऊंचा, इतनी इजाज़त है बस, उससे ज़्यादा की इजाज़त नहीं है आपको। और अगर कहीं और मान लो हवा चल रही है बाई चांस, और ये भी तब कर सकते हो जब कंडीशन जो बिल्कुल पीसफुल हो, एकदम कोई हवा हवा ना चल रही हो। अगर हवा चल रही है, धुआं किसी घर में जा रहा है तो शिकायत हो जाएगी आपकी, फिर वो भी नहीं कर <laughs> वो, वो भी नहीं कर सकते आप। और देखो लिखा हुआ फायर वर्क्स, पूरे साल पटाखे जलाने की कोई आज़ादी नहीं है बिल्कुल। वैंकूवर के अंदर पाँच सौ रुपये से जुर्माना शुरू होता है उसका, पटाखा जलाते पकड़े गए तो। हाँ, जो इंडिपेंडेंस डे होता है उस पर पटाखे जलाने की इजाज़त है, वो भी जो स्टेट है वो बताती है कि इस साल आपको, क्योंकि अगर वेदर कंडीशन एडवर्स होती हैं तो मना कर देते हैं कि नहीं कहीं पटाखे नहीं चलाए जाएंगे आप कहीं पर भी। और अगर स्टेट जो है इजाज़त देती है तो फिर आप उस सर्टेन टाइम के लिए पटाखे जला सकते हो, वरना पटाखे वटाखे कुछ नहीं। सिर्फ एक दिन पटाखे जलते हैं जिस दिन america का इंडिपेंडेंस डे होता है, और शायद क्रिसमस पे कुछ समय के लिए, इसके अलावा कोई पटाखे जलाने की इजाज़त नहीं है। तो यार एक ये मैंने बहुत ही छोटी सी एक आपको बातें बताई हैं, बातें तो बहुत सारी हैं बताने के लिए।